पश्या अनिशम जगदेजम छणभंगु निष्ठम वैराग गिराग रशिको भवख्तिनिष्ठा भख्तिनिष्ठ वैराग गिराग रशिको हो जाओ भागवत धर्म का आश्रे लोग, लोक धर्मों का त्याग करो न किसी के दोश का चिंतन करो, न किसी के गुण का चिंतन करो संत सत्गुरु की सेवा, गव ब्राह्मन की सेवा, दिन दुखियों की सेवा भगवत भागवत सेवा और कथारस का पान, बस इतना ही साधन करो सेवा और सत्संग, दो साधन करो यहाँ एक विशेश बात है सेवा कथा रस्मह नितराम पिबत्वम पहले सेवा है फिर कथा रस्का पान ज्यान देकर और कान खुलकर सुन लो कथा सुनने की बड़ी महिमा है पर जिन में बिलकुल सेवा भाव नहीं है कोई लंबी चोड़ी बातें याद करके बस दूसरों को सुनाते हैं पूजा प्रतिष्ठा और पेट भरने का साधन उसको बना लेते हैं उनके जीवन में ब्यवहार में ज्यान उतरता नहीं है इसलिए सेवा प्रधान है सेवा भी करो और सत्संग भी करो देह जो है वो रजोगन तमोगन का परिणाम है फिर से सुन लो यह बड़ी सुक्ष्म बात है देह जो है वो रजोगन तमोगन का परिणाम है रजोगुन तमोगुन का मिश्रण ही दे और जब तक रजोगुन तमोगुन की निवर्ति नहीं होगी तब तक सत्वगुन में प्रतिष्ठा नहीं होगी और सत्वगुन जब विशुद्ध सत्वबनेगा तभी वह प्रेम होगा और जब वह अवस्था मिलेगी तब साधक भगवान की निकटता का अनुभव करेगा इसलिए पहले आवश्यक है कि देह के रजोगुन और तमोगुन समापतो हो और देह के रजोगुन तमोगुन को मिटाने का एक ही साधन है निश्काम सेवा माता पिता की भगवत भाव से सेवा करो संत सद्गुरु की भगवत भाव से सेवा करो गव माता की भगवत भाव से सेवा करो किसी भी प्राने की भगवत भाव से सेवा करो और अच्यन्त निरलो भर निश्काम हो करके सिवा बस इससे रजोगुन तमगुन मुठ जाएगा फिर सात्विक्ता आजाएगी फिर माया का जो सत्व है वो नीचे रह जाएगा फिर भिशुद्ध सत्व भगवत प्रेम प्रकट हो जाएगा और फिर तो माई मेने लीनो सत्विक्ति केवल सेवा से राम जगद गुरुषी मदाज्य रामानंदाचार भगवान ने तो मंत्रार थे के उपदेश में स्पस्त कहा है कि देहा सक्तात्म बुद्धिर भवत यदा जब देहात्म बुद्धि साधक की बढ़ने लग जाए तो सेवा करके देहात्म जाने का साधन है सेवा